हेलो एवरीवन, आपका हमारे चैनल mindboostingclasses में स्वागत है। मैं अनुश्री आज आपके साथ कक्षा 5 की हिंदी की कार्यपत्रिका जो कि पठन अभियान द्वारा दी गई है डिस्कस करने जा रही हूँ। चलिए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट को। दिनांक है इसकी 4 अप्रैल 2022, 12वां सप्ताह चल रहा है और आज की जो हमारी वर्कशीट है उसका विषय है माँ की ममता। चलिए देखते हैं कि क्या दिया गया है। सबसे पहले तो आप सभी का नई कक्षा यानी कक्षा पाँचवीं में स्वागत है। आप अब, अब आप जो है कक्षा चौथी से पाँचवीं में आए हैं, है ना। तो नमस्ते प्यारे बच्चों, आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ और खुश होंगे। प्यारे बच्चों, हर जगह भगवान मौजूद नहीं हो सकते, इसलिए उन्होंने हम सबको माँ के रूप में एक अजीज तोहफा दिया है। माँ अपने बच्चों का विषम परिस्थितियों में भी किस प्रकार से लालन पालन करती हैं, आइए नीचे दी गई कहानी से जानते हैं। तो जैसे आपने देखा होगा कि आपकी माँ आपकी कितनी परवाह करती हैं, है ना। आपकी माँ ही नहीं, हमारे जितने भी परिवार वाले होते हैं सब हमारी बहुत केयर करते हैं, है ना। लेकिन यहाँ पर आपको माँ की ममता के बारे में बताया गया है। हर जगह भगवान तो मौजूद नहीं हो सकते, है ना, इसलिए उन्होंने हमें एक तोहफा दिया है जो कि बहुत खास है, एक अजीज़ तोहफा। वो है माँ, यानी जो आपकी मदर है, ठीक है, मॉम है, या कई अलग-अलग नामों से उनको जाना जाता है, है ना। तो आज हम माँ से रिलेटेड एक स्टोरी पढ़ने वाले हैं और वो स्टोरी बहुत इंटरेस्टिंग है, आपको मज़ा आएगा उसमें। तो आप ज़रूर मेरे साथ रीड कीजिएगा उस स्टोरी को। यहाँ पर पिक्चर के साथ वो दी गई है तो बहुत इंटरेस्टिंग लग रही है। चलिए रीड कर कर पता करते हैं कि स्टोरी में क्या दिया गया है। आम के पेड़ पर एक सुरीली नाम की चिड़िया रहती थी। उसने बहुत सुंदर घोंसला बनाया हुआ था जिसमें उसके छोटे-छोटे बच्चे भी रहते थे। बच्चे कभी उड़ना नहीं जानते थे। यहाँ पर अभी लिखा है, ठीक है, तो बच्चे अभी उड़ना नहीं जानते थे, इसलिए सुरीली चिड़िया उन सभी को खाना लाकर खिलाती थी। बच्चे छोटे थे, वो उड़ नहीं पाते थे, इसलिए उनकी माँ ही बच्चों को खाना देती थी। एक दिन बहुत तेज बरसात हो रही थी, बारिश हो रही थी। सुरीली उस चिड़िया का नाम है, ठीक है। सुरीली के बच्चों को जोर से भूख लगी, बच्चे रोने लगे। सुरीली को अपने बच्चों का रोना अच्छा नहीं लग रहा था, लेकिन क्या करती, बाहर तो बारिश थी, अब वो कैसे खाना ढूंढती, गीली हो जाती वो तो। वह उन्हें चुप करा रही थी, किंतु बच्चे भूख से तड़प रहे थे, इसलिए वे चुप नहीं हो रहे थे।
अब सुरीली चिड़िया बच्चों का इस तरीके से रोना देख नहीं पाई। सुरीली चिड़िया सोच में पड़ गई, इतनी तेज बारिश में खाना कहाँ से लाऊँगी? अगर खाना नहीं लाई तो बच्चों की भूख कैसे शांत होगी? काफी देर सोचने के बाद सुरीली चिड़िया ने एक लंबी उड़ान भरी और पंडित जी के घर पहुँच गई। पंडित जी ने प्रसाद में मिले दाल चावल और फलों को आँगन में रखा हुआ था, बाहर ही उसे अपना खाना मिल गया अब तो। तो चिड़िया ने देखा और बच्चों के लिए अपने मुँह में ढेर सारे चावल रख लिए। घोंसले में पहुंचकर चिड़िया ने सभी बच्चों को चावल के दाने खिलाए। जब बच्चों का पेट भर गया तो वे सब चुप हो गए और आपस में खेलने लगे। तो यहाँ हमने देखा कि जो सुरीली चिड़िया थी उससे अपने बच्चों का रोना नहीं देखा गया, जो कि किसी भी माँ से नहीं देखा जाता। उसने गीला होकर मेहनत कर कर भी अपने बच्चों के लिए जो है भोजन लाई वो, चाहे उसे खुद भोजन मिले या ना मिले, लेकिन उसके बच्चों को ज़रूर भोजन मिलना चाहिए। ये सोचकर उसने क्या किया, वो उड़ी ऊँची उड़ान भरकर वो पंडित जी के पास गई और वहाँ से खाना ढूंढ कर लाई। अब प्रश्न है आपके, प्यारे बच्चों, ऊपर दी गई कहानी को पढ़ने के बाद आपको उसका सबसे अच्छा भाग कौन सा लगा और क्यों? चलिए उत्तर नंबर एक देख लें। इसका उत्तर क्या है? देखिए बच्चों, उत्तर नंबर एक, हमें कहानी में से वह भाग सबसे अच्छा लगा जब चिड़िया को खाना मिल गया और बच्चों की भूख शांत हुई। ये उत्तर नंबर वन लिखोगे। मुझे तो भाई यही भाग सबसे बेस्ट लगा, आपको कौन सा लगा आप वो लिख सकते हो। और देखिए काफ़ी बच्चों को बहुत सारे डाउट्स होते हैं, बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं मेरे YouTube चैनल से रिलेटेड, जैसे मैं किस वीडियो से आ, किस एडिटिंग ऐप से अपने वीडियो को एडिट करती हूँ, किस एडिटिंग ऐप से एनिमेटेड वीडियोस बनाती हूँ, है ना, और बहुत सारे ऐसे डाउट्स, किस ऐप से मैं पढ़ाती हूँ, ये जो आपको वर्कशीट पढ़ा रही हूँ किस ऐप से पढ़ा रही हूँ। तो ऐसे डाउट्स के लिए मैंने एक My YouTube secrets वीडियो बनाई है, उसमें आपके सारे सवालों के जवाब आपको मिल जाएँगे। उस वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दी जाएगी, आप जाकर वहाँ से देख सकते हो। ठीक है स्टूडेंट्स, तो आपके सारे अब जो क्वेश्चंस हैं वो क्लियर हो जाएँगे। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाकर आप लोग देख सकते हैं। प्रश्न दो है, आपने अपने आसपास बहुत से पेड़ देखे होंगे, उनके नाम लिखिए। तो बहुत पेड़ होते हैं, जैसे कि लिए उत्तर नंबर दो, पीपल का पेड़, आम का पेड़, केले का पेड़, नीम का पेड़ और बबूल का पेड़ आदि। ठीक है, ये उत्तर नंबर दो हो जाएगा।
अब है अंतिम प्रश्न नंबर तीन, आपके माता पिता किस प्रकार से आपका ध्यान रखते हैं, अपने शब्दों में बताइए। तो आप इसका आंसर लिख सकते हो, हमारे माता पिता हमारी हर एक ज़रूरत को पूरा करने का प्रयत्न करते हैं। जैसे जब हमें भूख लगे तो खाना देना, जब हम बीमार हों तो हमारी देखभाल करना, हमें कपड़े, बस्ता, खिलौने आदि खरीद कर देना, हमें स्कूल भेजना जिससे हम पढ़ लिख सकें। ये उत्तर नंबर तीन आपका रहने वाला है। तो आज की वर्कशीट यहीं समाप्त होती है। आज की वर्कशीट में हमने माँ की ममता की एक कहानी पढ़ी। आशा करती हूँ वर्कशीट आपको समझ आई होगी। तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।